दक्षणी दिली के आउटर रिंग रोड से गुजरने वालों के लिए एक खुश कबरी आई है 12 मार्च को चिराग दिली फ्लाई ओवर को मेंटेनेंस कारे के लिए कई जगा यहां से रोक दिया गया था चिराग दिली फ्लाई ओवर पर तभी से मेंटेनेंस का काम चल ला था शुरुआती दोर में नेरु प्लेस से जो ट्रैफिक आती थी आपको IAT के तरफ एएरपोर्ट के तरफ उसको रोका गया था फिर बाद में चल करके जो ट्रैफिक IAT एएरपोर्ट से नेरु प्लेस की तरफ जाती थी उसे रोक दिया गया था PWD ने इस मैंटेनेंस काम के लिए 50 दिनों का वक्त दिया था जिसे PWD के करमचारियों ने डेडलाइन से पहले यानि 50 दिनों से पहले 45 दिनों में ही इस काम को लगवग खत्म कर दिया है हम लोग इस वक्त उसी फ्लाइओवर पर मौझूद हैं आप देख सकते हैं चिराग दिली का ये वो फ्लाइओवर है इस फ्लाइओवर को जो रास्ता ये जो रास्ता है जो हमारे सामने जा रही है ये IIT से नेहरु प्लेस के तरफ जा रही है आप देख सकते हैं इस रास्त इस आउटर रिंग रोड पे काफी ज़्यादा जाम की समस्य आ रही थी अगर मैं आपको दूसी तरफ से दिखाऊं जो रास्ता आपको नहरु पलेस से आई आई टी के तरफ जाता है इस फ्रायोर पे जो काम चल रहा है उसको ले करके आप देख सकते हैं काफी दूर तक यहाँ पे जाम लगा रहता है जाम की आई स्तिती लगबग 45 दिनों से दिल्ली वाले जहर रहते हैं यह जाम की इस्तिती जो है आई आई टी फ्लायोर से कुछ दूर आगे बंडे पेवाद जब हम चिराग दिल्ली के तरफ आएंगे वहाँ से शुरू हो जाता था यह दरसल दक्षिडी दिल्ली का यह बहत ही एहम रास्ता आई यह आउटर रिंग डोड जिससे एरपोर्ट से नहरु पलेस ग्रटर कैलास बी आरटी जैसा इंपोर्टन रास्ता यह सभी रास्तों को जोडता आई यह और इतने दिनों से जो काम बन था यह फ्लायोर जो बन 26 अप्रेल से यह जो फ्लायोर है पूरी तरीके से दिल्ली वालों के लिए खोल दिया जाएगा यानि जो काम है आप देख सकते हैं जो काम है बिल्कुल फाइनल टच पे है जितने भी यहां पर मलवा पड़ा हुआ था पी डबलूडी के कर्मचारियों ने उसे पूरी तरह से साफ कर दिया है एक तरफ से रास्ता भी खोल दिया अब बचा बस यह रास्ता जो अभी आपको सामने दिख रहा है 26 अप्रेल से यह भी रास्ता जो है यह सुरू कर दिया जागा तो कही ना कहीं पी डबूडी के करम-चारियों ने बहुत अच्छा काम किया यह डेडलां कुमार दिनले ताक